जो दोनों टीमें हैं, काफी मजबूत नजर आती है, लेकिन एक चीज आपको बताओं दोस्तों, यह जो मैच है जैपूर के स्वाई मांसिंग स्टेडियू में खेला जाएगा, जब लास्ट टाइम ये दोनों टीमे खेली थी, तो जैपूर में राजस्थान की बड़ी करार हार हुई थी, RCB ने पहले टॉस जीता था, 171 बॉर्ड पे लगाए थे, और आपके टीम अखिल जी 10.3 और में सिर्फ साथन पर ओल आउट हो गए थी, पुरानी बात है, आपको याद है, आप 16 सल से ट्रॉफी नहीं जीते हैं, हमें तो याद है ना, RCB इस बार उड़ा द चार हारे थे, एक जीता था, लेकिन इस बार, RR की टीम अपने घर में बड़ी confident नजार आ रही है, दो मैच, SMN से शेडे में केलें, दोनों के दोनों जीते हैं, overall हमारी टीम तीन मैच खिलकर तीन मैच जीत चुकी है, तो आप पजजाब वले अपना मूँ बंद रखें, अ SMN जो टॉस होगा, बड़ा crucial factor रोल प्ले कर सकता है, SMN जो टॉस जीते ही, शायद हो सकता है कि वो पहले बैटिंग करें, और जो विकेट है, बड़ा अच्छा विकेट है, और पेस और बाउंस भी है, इस विकेट के ओपर बैट अच्छे से आती है, तो SMN जो Maxwell की बात करते है, ठीक वो घर पर नहीं जीते है, अखिल जी, लेकिन यहाँ पर उनके लिए अच्छा मौका है जीतने का, क्योंकि राजस्थान को गर हराना है, तो ऐसे तीन ऐसे क्या काम करने होंगे, जो राजस्थान को माद दे सकते है, RCB के टीम अखिल, पहला तो यह कि फाप डॉप वो तो क्या रख टॉपिक है, अगर तीन काम कहें, तो मैं कहूंगा कि विराठ कोली को थोड़ा अपने स्ट्राइक रेट पर काम करना चाहिए, उसके अलावा दूसरा काम, KGF, मलब विराठ तो अच्छा करी रहे हैं, मलब बल्ले बाजी में रंतों बनाई रहे हैं, पर मदद मिलने वाली है, तो मुझे लग रहे हैं, करणी शर्मा को उनको खिलाना चाहिए, तब ही ये टीम मैं जी सकती है, केवल विराठ कोली को छोड़ दे, दिनों ने दोसो तीनन मनाया है, चार मैचों में, उसके अलाव फाब डूबले सिस बल्ला बिल्ला बिल्कुल चल रहा है, ग्लैन मैकस्वेल ने बोलिंग अच्छी, कि अचार विकेट ले चुके है, लेकिन बल्ले से जब बात आती है, तो करीब 40-45 रहने, जो कि बिल्कुल भी ग्लैन मैकस्वेल की हैसित के हिसाब से बहुत कम रहने, फाब डूबलेस ने बिल्कुल निराश किए, द नुम्बवी खिलाडी ट्रेसिंग रूम में बैठे होते हैं वो प्रेशर लेते ही नहीं है प्रेशर आता है युवा खिलाड़ों के उपर और युवा खिलाड़ी हर मैच में आपके पंजाब की तरह से शांग सिंग तो उभर के नहीं आएंगे कि आरसीबी को मैच जिता दे यह दयाल चारों मैच खेलते आ रहे हैं लेकिन 23, 24, 48, 46 ऐसे रन खर्च किया है उनका भी चारों मैचों में एक विकेट का आउसत था उनको बाहर बैठाई है संभावित प्लेइंग 11 में आकाश दीप को हमने एंट्री दी है हमको लगता है कि खेलना चाहिए मुझे लगता आपको दिखाते हैं क्योंकि वो तो ऐसी टीम में जहां पर कुछ गलत है ही नहीं वो तो ऐसा करने जहां पर बिल्कुल जैसे करते हैं किसी चीज को छुओ वो सोना बन जाती है वो टीम है ऐसी यार उनका यंग टैलेंट उन्हें प्राइस किया है रियान प्राग दोस्तों जिन्होंने बड़ा इंप्रेस किया है और हाइस टन्गैटरिस टीम के लिए द्रूज रेल और शिमरन हैटमायर के उपर भी सवाल रहेगा क्योंकि वो लीचे से कब फिनिश करके देंगे मैश प्रॉपरी नहीं मिला है बले बाजी का अगर आप देखें जैस्वाद रन न नहीं है सैमसन पहले मैश में आफ सेंट्यूरी को उसके बाद कुछ नहीं किया